आज हम सीखेंगे lift की condition. Generally airforce, navy, coast guard, NDA में lift पर डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उनकी कंडीशंस पर भी या उन पर न्यूमेरिकल। न्यूमेरिकल भी मैं आपको समझाऊंगा और कंडीशंस भी। देखो, इस पर जनरली चार कंडीशंस हमारे एग्जाम में देखने को बनती हैं। सबसे पहली कंडीशन क्या होती है, जब lift रेस्ट में हो यानी lift विराम में हो, तब आपका वजन यानी वेट बढ़ेगा, घटेगा या चेंज नहीं होगा, इस तरीके के क्वेश्चन वो पूछता है। दूसरा, या तो lift ऊपर या नीचे कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव कर रही हो या फिर कुछ एसेलरेशन से, कुछ त्वरण से ऊपर या नीचे जा रही हो, तो ये कंडीशंस बनती हैं। और तीसरी फ्री फॉल की कंडीशन, मुक्त रूप से यानी lift का जो तार है केवल जो टूट जाए, ऐसे केस में आपका वजन आपको कम या ज्यादा या फील होगा कि नहीं होगा, ये हमसे क्वेश्चन पूछ लेता है। ठीक है, तो बारी बारी से मैं आपको सारी कंडीशन सिखाऊंगा। तो सबसे पहली कंडीशन है वो है lift जब रेस्ट में हो। lift रेस्ट का मतलब विराम में है, ठीक है, यानी उसकी वेलोसिटी क्या हो, एकदम जीरो हो, वो मूव ही ना कर रही हो। ये कंडीशन किसकी है, रेस्ट की कंडीशन है। तो lift सर किसमें है, रेस्ट में। ठीक, दूसरी बात, अब देखो ये lift है और इसके अंदर एक भाई साहब मस्त खड़े हैं और lift रेस्ट में है। तो इस पर हमें पता है जो mg तो कहां लग रहा होगा, नीचे लग रहा होगा इस पर, और नॉर्मल रिएक्शन कहां लग रहा है, इस पर ऊपर की तरफ लग रहा होगा एन। ऐसी कंडीशन में lift मूव ही नहीं कर रही तो एन किसके बराबर होगा, mg के बराबर। ये एन किसके बराबर होगा, mg। एन क्या है, नॉर्मल रिएक्शन। वास्तव में हमारी जो lift है, lift के अंदर जो वेइंग मशीन है, वो वेइंग मशीन वेट को मेजर नहीं करती है, वो किसको मेजर करती है, नॉर्मल रिएक्शन को, अभिक्रिया प्रतिक्रिया बल को मेजर करती है, जो कि वेट हम उसे कह सकते हैं। ठीक है, तो एन किसके बराबर है, mg के बराबर है। मतलब जो इसका वेट है 60 केजी, तो इसको 60 केजी फील होगा। lift रुकी हुई है मस्त, इसमें खड़ा है, तो इसमें जब ना तो lift ऊपर जा रही ना नीचे, तो कुछ भी वेट में अंतर फील नहीं होगा। तो वेट डज नॉट चेंज, मैं बोल सकता हूं weight does not change, weight does not change, बाहर नहीं बदलेगा, डज नॉट चेंज। पहली कंडीशन तो ये है। दूसरी कंडीशन क्या बन सकती है कि जब lift ऊपर की तरफ या नीचे की तरफ, एक कंडीशन ये रही, एक कंडीशन ये रही, जब ऊपर की तरफ कांस्टेंट वेलोसिटी से या नीचे की तरफ कांस्टेंट वेलोसिटी से जा रही हो तब क्या होगा। देखो जरा, हम सब जानते हैं कि कांस्टेंट वेलोसिटी का मतलब क्या है। कांस्टेंट वेलोसिटी का मतलब एसेलरेशन का जीरो होना है, त्वरण का क्या होना है, जीरो होना। और हम सबको पता है इस पर भाई साहब पर mg कहां लगेगा, नीचे लगेगा, और n कहां लगेगा, ऊपर की तरफ। अब मुझे पता है lift कहां जा रही है, ऊपर की तरफ जा रही है कांस्टेंट वेलोसिटी से ऊपर की तरफ। मतलब इस पर फोर्स लग रहा होगा, ऊपर जा रही है तो फोर्स कहां लग रहा होगा, ऊपर की तरफ। तो फोर्स का एक ही फॉर्मूला है और वो फॉर्मूला क्या है, वो ये है, एफ नेट बराबर एम ए, यही तो फॉर्मूला है।
अगर ये lift ऊपर जा रही है, इसका मतलब फोर्स कहां लग रहा है, ऊपर की तरफ लग रहा होगा, तो ऊपर की तरफ लग रहा होगा, इसका मतलब ये क्या होगा, ज्यादा, और ये क्या होगा, कम। भाई lift ऊपर की तरफ जा रही है, इसका मतलब क्या हुआ कि फोर्स ऊपर लग रहा होगा, मतलब ये वाला बल क्या हो जाएगा, ज्यादा, और ये वाला बल क्या हो जाएगा, कम, और ज्यादा में से क्या कर देंगे, कम को माइनस। इस तरीके से आप एफ नेट निकालते हो, तो एन में से क्या कर देंगे, एम जी को माइनस कर देंगे, तो ये एम ए आ जाएगा। लेकिन इतना सॉल्व करने की जरूरत नहीं है, कंडीशन तो यहीं क्लियर हो जाती है कि जब वेट वी कांस्टेंट, वेलोसिटी के कांस्टेंट होने का मतलब एक्सेलरेशन का जीरो होना है, तो क्या मैं इसको जीरो नहीं कर सकता? बिल्कुल जीरो कर सकता हूं। तो एन बेसिकली किसके बराबर आ जाएगा, एम जी के बराबर। मतलब इस बार भी आपके वजन में कोई भी चेंज नहीं आएगा, जो पहले था वही रहेगा। सेम इस कंडीशन में होगा, वेलोसिटी कांस्टेंट है मतलब एक्सेलरेशन क्या होगा, जीरो। अब इस बार lift नीचे की तरफ जा रही है, ठीक है, तो हम सबको पता है एम जी तो कहां लगेगा, नीचे लगेगा, और एन कहां लगेगा, इस पर ऊपर लगेगा, हाँ है ना। तो फोर्स, कुल फोर्स का फॉर्मूला क्या है, वही अगेन वही बात, एफ नेट बराबर एम ए। अब lift नीचे की तरफ जा रही है, तो इस बात का सेंस क्या है कि ये वाला बल क्या है, ज्यादा, भाई नीचे जा रही है इसका मतलब ये वाला बल ज्यादा होगा एम जी, और एन क्या होगा, कम। तो एफ नेट कैसे निकाला जाएगा, ज्यादा में से कम को माइनस कर दो, ये एम ए। और मुझे पता है वेलोसिटी कांस्टेंट है तो एक्सेलरेशन जीरो, तो इसको पुट कर दो, तो एन यहां से क्या आपको मिल जाएगा, एम जी। सेम कंडीशन, चाहे तो आपकी lift ऊपर या नीचे जाए कांस्टेंट वेलोसिटी से, आपके वेट में कोई भी चेंज नहीं होगा। Weight does not change, weight does not change, ये ध्यान रखना इन कंडीशंस में, ठीक है। इसमें और इस कंडीशन में वेट कभी नहीं बदलेगा अगर कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव कर रही है lift ऊपर या नीचे। तीसरी कंडीशंस क्या बन जाएगी, जब lift ऊपर की तरफ जा रही हो या नीचे की तरफ आ रही हो कुछ एक्सेलरेशन से, चार मीटर पर सेकंड स्क्वायर, छह मीटर पर सेकंड, कुछ एक्सेलरेशन से, तो ऐसी कंडीशन में आपका वजन आपको बढ़ता हुआ महसूस होगा कि घटता, वो हम समझ लेते हैं। देखो हम सब जानते हैं कि एम जी तो कहां लगेगा, नीचे लगेगा डाउनवर्ड डायरेक्शन में, और एन इस पर कहां लगेगा, ऊपर की तरफ। बोलो क्लियर है। अब कुल बल का फॉर्मूला क्या है, एफ नेट बराबर एम ए। अब सिंपल बात है, जिधर lift जा रही है जिस डायरेक्शन में, मतलब वो वाला फोर्स ज्यादा है तो ऊपर जा रही है, तो सिंपल सी बात है ये वाला बल क्या हो जाएगा, ज्यादा, और ये क्या हो जाएगा, कम। और कुल बल कैसे निकाला जाता है, ज्यादा में से कम को माइनस कर दो, क्योंकि ये भी फोर्स है और ये भी फोर्स है। तो एन माइनस एम जी बराबर एम ए, और एन बराबर माइनस को उधर पहुंचा दो तो जुड़ जाएगा M G plus M A. वास्तव में वजन का फॉर्मूला क्या है, एम जी वेट बराबर क्या होता है भाई, वेट बराबर क्या होता है, एम जी होता है। अब इसके साथ कुछ जुड़ गया है, जुड़ा क्या है, एम ए जुड़ा है। मतलब इसका वजन अगर साठ केजी था तो ऐसा नहीं कि साठ का नब्बे फील होने लगेगा, साठ का सौ अस्सी नहीं, थोड़ा सा चेंज आता है, बहुत ना के बराबर, मतलब चेंज तो आता है लेकिन बहुत कम। तो कहने का मतलब एम जी के साथ कुछ जुड़ गया है एम ए, तो इसका मतलब क्या, वजन बढ़ गया भाई। पहले उसका साठ था, साठ के साथ कुछ जुड़ा है ना, कुछ जुड़ा है तो क्या है, बढ़ा, तो इसका मतलब प्लस हुआ तो क्या होगा, आपका वेट बढ़ेगा। इतनी बात समझ में आ रही है। तो इस कंडीशन में वेट आपका बढ़ेगा।
यहां से मैं लिख सकता हूं वेट इंक्रीजिंग, वजन बढ़ेगा। थोड़ी सी एक चीज और मैं आपको बता दूं यहां पर, अगर मैं यहां से एन कॉमन लूंगा तो अंदर क्या बचेगा, जी प्लस ए। देखो आपको पता लग रहा है कि यहां पर जो जी डैश है वो किसके बराबर है, जी प्लस ए के। और हम सब जानते हैं कि वेट का फॉर्मूला क्या है, एम जी। अगर ये जी बढ़ेगा तो आपका वेट बढ़ेगा, क्योंकि मास तो क्या रहता है, कांस्टेंट रहता है, यही हमने पढ़ा है। तो आप जरा देखिए जी बढ़ रहा है, जी के साथ कुछ ऐड हो रहा है, मतलब जी भी बढ़ रहा है, तो जब जी बढ़ेगा तो वेट भी बढ़ेगा, ऐसे भी हम समझ सकते हैं। इतनी बात क्लियर है। तो यहां पर वेट बढ़ेगा। सेम इस कंडीशन पर आ जाओ अगेन, एम जी कहां लगेगा, नीचे, एन कहां लगेगा, इस पर ऊपर। अब कुल फोर्स का फॉर्मूला क्या है, अगेन वही बात, एफ नेट बराबर एम ए। अब देखो lift कहां जा रही है, नीचे की तरफ जा रही है, इसका मतलब ये वाला फोर्स क्या हो जाएगा ज्यादा, ये वाला फोर्स क्या हो जाएगा कम। तो इस बार क्या करोगे आप, एम जी में से एन को माइनस कर दोगे, ये हो जाएगा एम ए। यहां से जब एन निकालोगे तो एम जी में से क्या हो जाएगा, एम ए माइनस। अगर मेरा पहले वेट साठ के जी था तो साठ में से कुछ घट रहा है, कुछ घट रहा है, मतलब वजन अब क्या है, कम होगा, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, weight is decreasing, weight is decreasing, वजन आपको घटता हुआ महसूस होगा। अगर मैं यहां से एम को कॉमन ले लूं तो अंदर क्या बचेगा, जी माइनस ए। आपको साफ साफ दिखाई दे रहा है, तो जी में परिवर्तन हुआ है, वो जी माइनस ए। पहले तो जी था, लेकिन जब lift नीचे की तरफ गई तो जी क्या हो गया, जी डैश क्या हो गया, जी माइनस ए। जी डैश क्या, जो जी में चेंज हुआ है। अब जी में से कुछ घट रहा है और हम सबको पता है जब ये जी घटेगा तो वेट भी क्या है, घटेगा। तो हम समझ सकते हैं वेट घटेगा। तो सिंपल इसको याद रखने का तरीका क्या है कि जब lift ऊपर की तरफ जा रही है आपका वेट बढ़ेगा, नीचे जा रही है तो हमेशा घटेगा। इतनी बात क्लियर है। तो कंडीशंस भी आपको समझ में आ गई होंगी। आखिरी एंड लास्ट कंडीशन क्या है कि जब lift का तार टूट जाए, मतलब फ्री फॉल की कंडीशन हम इसे बोलते हैं, मुक्त रूप से गिरना। क्यों? जो केबल का तार है कट जाए या टूट जाए तो ये मुक्त रूप से नीचे आएगी कि नहीं आएगी, फ्री फॉल की कंडीशन हो गई। तो मैं इसे ऐसे भी बोल सकता हूं बेटे, फ्री फॉल कंडीशन, मुक्त रूप से गिरना। हिंदी वालों के लिए मुक्त रूप से गिरना ही ध्यान रखना, फ्री फॉल की कंडीशन है। अगर ये फ्री फॉल की कंडीशन है तो हम सबको पता है जब lift नीचे की तरफ आ रही होगी, एक्सेलरेशन कहां लग रहा होगा इस पर, नीचे की तरफ। और फ्री फॉल की कंडीशन है तो ये ए हमेशा किसके बराबर होगा, जी के। ये किसकी कंडीशन है, फ्री फॉल की कंडीशन। फ्री फॉल में क्या होता है, मुक्त रूप से जब गिरता है तो ए हमेशा किसके बराबर है, जी के बराबर, ये ध्यान रखना है, ठीक। अब देखो अगेन यहां पर वही एफ नेट, कुल फोर्स कैसे निकालना है, एफ नेट बराबर एम ए। मुझे पता है lift कहां भाई टूटेगा ये तार तो lift कहां जाएगी, नीचे की तरफ जाएगी। तो इसका मतलब इस पर लगने वाला एम जी जो है वो ज्यादा होगा जो इस पर एन लग रहा है उसके कंपैरिजन में। बोलो हाँ के ना। तो क्या लिख दूंगा मैं, एम जी माइनस एन बराबर एम ए। अब मुझे पता है ए तो किसके बराबर है, जी के बराबर। ध्यान रखना है फ्री फॉल की कंडीशन है, ठीक है, तो इस ए की जगह क्या पुट कर दूंगा यहां पर, जी, तो ये आ जाएगा एम जी और एम जी माइनस एन। यहां से जब आप एन निकालोगे तो M G minus M G तो जीरो, एन आपका जीरो हो गया। एन जीरो होने का मतलब क्या, आपका वेट जीरो हो गया, मतलब आपको भारहीनता महसूस होगी, वेट लेसनेस, भारहीनता आपको महसूस होगी कि आपका वेट ही नहीं है, वेट ही नहीं है आपके अंदर। जब कोई lift टूट जाए उसका तार और उसमें खड़े हैं तो आपको ये फील होगा कि मेरा वेट ही नहीं है, वेट लेसनेस, भारहीनता आपको महसूस होगी। तो कंडीशन किसकी है, वेट लेसनेस, हिंदी वालों के लिए भारहीनता, भारहीनता मतलब आपको यहां से इतना पता लग रहा होगा कि जो जी डैश है, बेसिकली आप देखोगे तो जी डैश यहां से अगर देखो तो एन बराबर क्या हो जाएगा, M G minus M G, तो जी डैश यहां पर बेसिकली क्या आ जाएगा, जी माइनस जी मतलब जीरो। जब जी डैश जीरो हो गया और हमें पता है वेट का फॉर्मूला क्या है, वेट का formula simple M G, M तो कांस्टेंट होता है, जब जी जीरो हो जाएगा तो वेट भी क्या हो जाएगा, जीरो। तो आपको यहां से भी समझ में आ रहा है, तो आपको वेट क्या हो जाएगा, जीरो फील होगा, ठीक है, भारहीनता महसूस होगी। ये कंडीशन है। अब कुछ क्वेश्चंस प्रीवियस में बने, जैसे ये क्वेश्चन आपके सामने NDA एग्जाम का सवाल है और ये सवाल कोस्ट गार्ड में भी पूछा गया सवाल है, है ना, AIRFORCE में भी क्वेश्चन पूछे गए ऐसे। क्वेश्चन बोल रहा है कि lift मूव कर रही है ऊपर की तरफ, कितने एक्सेलरेशन से, जी वाई एक्सेलरेशन से। बताइए उसको अपना वजन कितना महसूस होगा, कोई चेंज नहीं होगा या फोर बाई थ्री वेट होगा या क्या होगा। अब मुझे पता है कि जब lift ऊपर की तरफ जाती है तो मुझे पता है वेट तो बढ़ेगा, ये तो निश्चित है। अब फॉर्मूला भी मुझे पता होना चाहिए क्या हो जाएगा, वेट बढ़ेगा तो एम जी के साथ क्या ऐड कर दो, एम ए, और घटेगा तो क्या कर दो, माइनस, सिंपल। ऊपर जा रहे तो वेट बढ़ेगा, एन, एन बराबर M G plus M A. अब मुझे पता है कितने एक्सेलरेशन से, जी बाई थ्री एक्सेलरेशन से, तो एक्सेलरेशन किसके बराबर, जी बाई थ्री। तो जहां एक्सेलरेशन आपको दे रखा है वहां क्या पुट कर दो, जी बाई थ्री पुट कर दो, तो आ जाएगा M G plus M G by three. यहां से एम कॉमन ले लो, अंदर क्या बचा, G plus G by three, solve कर दो क्या आ जाएगा, four G by three into M. अब देखो वेट बराबर क्या होता है, एम जी होता है, तो जो आपको ये एम जी दिखाई दे रहा है इसको डब्ल्यू लिख दूं तो फोर डब्ल्यू बाई थ्री आपका आंसर आ जाएगा। ऐसे क्वेश्चन AIRFORCE में बने हैं, तो ये आपका सिंपल सा आंसर होगा। या तो इस तरीके से क्वेश्चन बन जाएगा कि नीचे जा रहे हैं जी बाई थ्री से तो आपका वेट क्या होगा। कंडीशन अगर आपकी क्लियर है ये, तो आप कुछ भी कर सकते हो, क्वेश्चन को इजीली सॉल्व कर सकते हो। जैसे अगला क्वेश्चन ये NDA का सवाल है, ये प्रीवियस क्वेश्चन है NDA का। क्वेश्चन बोल रहा है कि बताइए the weight of a man is in a lift, lift freely falling under gravity. एक आदमी का वजन गुरुत्वाकर्षण के तहत स्वतंत्र रूप से गिरने वाली lift में क्या है, यानी फ्री फॉल की कंडीशन आ गई। तो फ्री फॉल के अंदर भी मैंने आपको क्या बताया था कि जी डैश आपका क्या होगा, जीरो, मतलब वेट क्या हो जाएगा आपका, जीरो। भारहीनता महसूस होगी, वेट लेसनेस की कंडीशन है, किसी कंडीशन है, condition of weightlessness, weightlessness, भारहीनता।
ठीक है, तो आपको समझ में आ रहा है ऑप्शन क्या हो जाएगा, जीरो। तो ये कंडीशंस आपको समझनी है और उस पर इसी तरीके के क्वेश्चंस आपके बनते हैं। I hope आपने एंजॉय किया होगा सेशन को, बहुत अच्छे समझ में आया होगा। इसी तरीके के शॉर्ट लेक्चर्स मैं आपके लिए लाता रहता हूं और लाता रहूंगा, ठीक।